अलो दोस्तो आई हम आपको बताएंगे कि बनार्सी ठंडाई कैसे बना जाती है ऐसी ठंडाई जो आपकी गर्मी निकाल दे और ठंडक आपके अंदर आजागी और ऐसी ताज़ी सुपूरती देगी इसको पीकर आप जूम जाएंगे आईए इसको बनाने की वीडिया आपको बताते हैं सबसे पहले खरबूजे और तर्बूज के बीज ले देजिए और इसको अच्छी करा बेहोने किए और ताकि इसके अंदर की मच्टी गंदर की सारी साफ हो ले इसको मिक्सी में डाल देजिए इसके बार बरीब कटी होई खजूर इसको मिक्सी में डाल दीजिए और खसकरस ताजगी के लिए खसकरस भी बीच में मिक्सी में डाल देने आपने और सूथे गुलाब के फूल ये भी आपने इस मिक्स के अंदर डाल देने हैं और इसके बार इलैची कोडर है तो मिक्सी में डाल देना है तो चार से पांच तक के दाने कारिम इसके इसमें डाल देने हैं इसके बार इसको पहले आपने गया करना अच्छी तरह हैं मिक्सी में खुमा देना है दो से तीन मेंट तब भुमाने के बाद आपने इसको अच्छी तरह बीच में लिक्स कर देना है ताकि अंदर चिपक के कोई मोटा पदार रहा जाए इसकी बाद एक गिलास पानी दो गिलास पानी डाल दीजिए और इसको फिर बन बाद दिने और आपकी ठंडाई त्यार है इसको आपने क्या करना है कि गिलास में एक छननी से अच्छी तरह चालने ना है इसको आपकी अच्छी तरह चालने ना है इसी बाद सारी सारी इसके गूदा बा निकाल कर और इसके दूद जैसे पदार जो ठंडाई है मिठा बढ़िया पाकतवर आपके लिए तयार है आप इसको पी सकते हैं और पीकर छून जाएए थैंक यू बहराँ तो आपके लिए अजय को एड़ बाद सकतने सन्छी तरह चालने फैंक दोंड़ आपके लिए अच्छी एक जिसलाए